नमस्कार दोस्तों, aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, Current Affairs की सीरीज में अगस्त महीने के पार्ट वन में एक से सात अगस्त 2024 तक के Current Affairs के सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों, रियल टाइम में डिटेल्स Current Affairs के जानकारी के लिए मेरे साथ टेलीग्राम पर the rate aryashaala में जुड़े रह सकते हैं। और दोस्तों, आपको पता है प्रत्येक क्वेश्चन के साथ बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन की प्राप्ति होती है, तो बहुत गौर के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अगले वर्ष से कौन एशियाई क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष होंगे? तो अगले साल से एशियाई क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष होने वाले हैं मोहसिन नकवी। ये पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष हैं वर्तमान में, और वो अगले साल एशियाई क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष होंगे। वर्तमान में एशियाई क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष भारत के जैसा है। उम्मीद है ये आईसीसी के नए अध्यक्ष अगले साल बन जाएंगे और पाकिस्तान के मोहसिन नकवी जो है वो अगले साल एशियाई क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष बन जाएंगे। वर्तमान में यदि आईसीसी के अध्यक्ष की बात की जाए तो ग्रेग बार्कले हैं। ग्रेग बार्कले वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष हैं और रोजर बिन्नी वर्तमान में बीसीसीआई के यानी कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट, आदित्य बिरला ग्रुप ने खुदरा आभूषण भंडार को लॉन्च किया, उसका नाम क्या रखा गया है? तो उसका नाम रखा गया है इंद्रिया। जैसे कि टाटा का तनिष्क है, रिलायंस का ज्वेल्स है, तो उसी प्रकार से इंद्रिया नामक एक खुदरा आभूषण भंडार जो है वो आदित्य बिरला ग्रुप के द्वारा लॉन्च किया जाने वाला है। नेक्स्ट, राष्ट्रपति ने किन्हें UPSC के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया है? तो हाल ही में प्रीति सूदन को राष्ट्रपति के द्वारा UPSC के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है। तो यह याद रखना है कि UPSC के अध्यक्ष का जो पद होता है उसे राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। प्रीति सूदन से पहले मनोज सोनी जो है वो UPSC के अध्यक्ष थे, लेकिन पूजा खेड़कर जो कि गलत सर्टिफिकेट के द्वारा UPSC में प्रवेश की थी, तो उनके चर्चा में आने के बाद मनोज सोनी को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा था। विकास लखेरा, इनके बारे में भी याद रखना है। हाल ही में इन्हें असम राइफल्स के डायरेक्टर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया है। असम राइफल्स के डीजी के पद पर नियुक्त किया गया है विकास लखेरा को। Next, Indo Pacific economic framework अर्थात आईपीईएफ के सदस्य भारत तथा तेरह अन्य देशों ने तीन आपूर्ति श्रृंखला निकायों की स्थापना की है।
भारत को किसका उपाध्यक्ष चुना गया है? तो सप्लाई चेन काउंसिल जो है उसका उपाध्यक्ष भारत को चुना गया। तो क्वेश्चन को समझ लेते हैं। इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क अर्थात आईपीईएफ, इसने आपूर्ति श्रृंखला को विकसित करने के लिए और सुदृढ़ बनाने के लिए तीन निकायों की स्थापना की है। पहला है सप्लाई चेन काउंसिल, दूसरा है क्राइसिस रिस्पांस नेटवर्क और तीसरा है लेबर राइट्स एडवाइजरी बोर्ड। तो इन तीनों की स्थापना की गई है और सप्लाई चेन काउंसिल जो है उसका उपाध्यक्ष भारत को बनाया गया है। नेक्स्ट, मीठे पानी की तली में पाई जाने वाली गुफा मछली या केव फिश जो खासकर दक्षिण पूर्व एशिया में पाई जाती है की एक नई प्रजाति लोच की खोज वैज्ञानिकों ने कहाँ की है? तो इसकी खोज हाल ही में की गई है मेघालय में। तो याद रखना है केव फिश के बारे में। केव फिश कहाँ होता है? तो मीठे पानी जो होती है उसके तली में पाई जाती है, यानी कि गुफाओं में यह पाई जाती है। तो इसी की एक नई प्रजाति है लोच, उसी को मेघालय में खोजी गई है और यह खास खासकर दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्रों में पाया जाता है। इसके साथ याद रखना है हॉर्न फ्रॉग यानी कि सिंग वाली सिंग वाले एक फ्रॉग की खोज हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में की गई थी। और एक डॉगफिश शार्क जिसका नाम है स्क्वालम हिमा, डॉगफिश शार्क जिसका नाम है स्क्वालम हीमा, इसकी खोज केरल में की गई थी। और सिल्वर लाइन बटरफ्लाई इसकी खोज हाल ही में वेस्टर्न घाट में की गई थी। नेक्स्ट, महानिदेशक चिकित्सा सेवा सेना बनने वाली पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल कौन बनी है? तो ये बन गई है साधना नायर। साधना नायर जो है वो भारतीय सेना में चिकित्सा सेवा के महानिदेशक बनने वाली पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनी है। शिवा चौहान, इनके बारे में याद रखना है, यह first female officer in Siachen यानी कि सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है। प्रीति रजक, यह आर्मी में आर्म फोर्स में सूबेदार के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला बनी है। अवनी चतुर्वेदी, यह फर्स्ट फीमेल है जो एक कॉम्बैट पायलट बनी थी। तो इन सब के बारे में भी याद रखना है। नेक्स्ट, ई फंडिंग राउंड में लगभग 120 मिलियन डॉलर या 1000 करोड़ रुपए की राशि जुटाने के बाद कौन एक नया यूनिकॉर्न बना है? तो हाल ही में रैपिडो जो है भारत का एक नया यूनिकॉर्न बन गया है। यूनिकॉर्न बनने के लिए जो मुख्य लक्ष्य होता है वो होता है कि वो एक हज़ार करोड़ रुपए की राशि को पार कर जाए। तो रैपिडो जो है वो हाल ही में भारत की एक नई यूनिकॉर्न बनी है। तो यह जो भारत की नई यूनिकॉर्न बनी है तो यह भारत की 108वीं यूनिकॉर्न है, ठीक है, 108वीं, यानी कि वर्तमान में भारत में कुल 108 यूनिकॉर्न है। इससे पहले पोर्टर जो है 107वां बना था, परफ्यूज जो है एक सौ छठा बना था और कृत्रिम जो है वो 105 बना था, यानी कि 105वां कृत्रिम हो गया, 106 परफ्यूज हो गया, 107वां पोर्टर हो गया और 108वां जो है वो रैपिडो बन गया है। नेक्स्ट, इसरो के मानव अंतरिक्ष उड़ान यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। इसरो के मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र ने एक्सियोम फोर मिशन के लिए एक्सियोम स्पेस आईएनसी के साथ अंतरिक्ष उड़ान समझौते को औपचारिक रूप दिया है, जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस के मानव युक्त अंतरिक्ष उड़ान में पहली भागीदार है। इसके लिए प्रमुख अंतरिक्ष यात्री कौन चुने गए हैं? तो प्रमुख अंतरिक्ष यात्री चुने गए हैं शुभांशु शुक्ला। शुभांशु शुक्ला जो है वो प्रमुख है और उनके बैकअप अंतरिक्ष यात्री के रूप में बालकृष्ण नायर के नायर को चुना गया है। तो इस क्वेश्चन को समझ लेना, ठीक है। तो इसरो के मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र Axiom four mission, Axiom four mission है जिसमें क्या किया जाएगा, ह्यूमन को स्पेस में ले जाया जाएगा, तो उसी के लिए इन्हें चुना गया है। ऊपर में आई एस ए होता है, आई एस ए इंटरनेशनल, एक मिनट इसको देख ही लेते हैं। यहाँ पे इंटरनेशनल सोलर अलायंस हुआ है, ठीक है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस नहीं होगा बल्कि इंटरनेशनल स्पेस एजेंसी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, भारत ने मालदीव को प्रतिबंधित आवश्यक वस्तुओं के निर्यात के लिए किस पोर्ट की अनुमति दी है? इसके बाद इसकी कुल संख्या छः हो गई है। तो हाल ही में उपरोक्त दोनों यानी कि कांडला, गुजरात का कांडला और आंध्र प्रदेश का विशाखापत्तनम, इन दो पोर्ट से मालदीव को प्रतिबंधित आवश्यक वस्तुओं के निर्यात की मंजूरी दी गई। जैसे कि बहुत सारे आइटम्स होते हैं जो किसी देश को भेजने के लिए मना कर दिया जाता है, लेकिन फिर भी एक्सेप्शन के रूप में मालदीव को इन दो पोर्टों से कुछ प्रतिबंधित सामानों को भेजने की अनुमति दे दी गई है।
नेक्स्ट, दो दिवसीय राज्यपालों के बावनवें सम्मेलन की अध्यक्षता हाल में किसने की है? तो ये अध्यक्षता की गई है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। और यह जो बावन, बावनवें राज्यपालों की दो दिवसीय बैठक जो हुई है यह नई दिल्ली में हुई है। नेक्स्ट, नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत एनसीईआरटी ने 6 से 8 वर्ग के लिए कितने बैगलेस डेज का प्रस्ताव रखा है, जिसमें बच्चों को बढ़ई, माली, कुम्हार, कलाकार इत्यादि की शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी। तो 10 बैगलेस डेज की व्यवस्था की गई है एनसीईआरटी के द्वारा, जिसमें बच्चों को स्किल सिखाने की बात की गई है। नेक्स्ट, चौथा राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया? तो ये किया गया है भोपाल में। नेक्स्ट, चेन्नई में आयोजित होने वाली इंडियन रेसिंग लीग 2024 में 6 टीमों में से गोवा टीम के मालिक कौन बने हैं? तो गोवा टीम के मालिक बन गए हैं जॉन अब्राहम। इसके साथ याद रखना है सौरभ गांगुली जो है वो कोलकाता टीम के मालिक बने हैं, अर्जुन कपूर दिल्ली के मालिक हैं। तो गोवा के मालिक हो गए हैं जॉन अब्राहम, दिल्ली के अर्जुन कपूर और कोलकाता के सौरभ गांगुली। इस तरह से जो चेन्नई में आयोजित होने वाली इंडियन रेसिंग जो कार लीग, कार रेसिंग लीग होती है, तो उसमें छः टीमें बनी हैं, तो अलग-अलग टीम है, तो कोलकाता और दिल्ली गोवा हो गए। सहन, साहन एक्चुअली हो जाएगा सहान। सहान एक खिलाड़ी है, ठीक है, एक कार रेसिंग के खिलाड़ी है और ये गोवा टीम के साथ जुड़े हैं, ये बहुत चर्चा में रहते हैं। नेक्स्ट, किस देश के प्रधानमंत्री फाम मिन चिन भारत की यात्रा पर आए, जिनके उपस्थिति में दोनों देशों ने गुजरात के लोथल में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित करने की सहमति व्यक्त की है तथा उस देश में यूनेस्को विश्व धरोहर समिति, यूनेस्को विश्व धरोहर माइसन के संरक्षण और जीर्णोद्धार, यहाँ पे जीर्णोद्धार हो जाएगा, ठीक है, जीर्णोद्धार की सहमति व्यक्त की गई है। तो हाल ही में वियतनाम के प्रधानमंत्री फान मिन चिन, ठीक है, वियतनाम के प्रधानमंत्री जो है फाम मिन चिन, वो भारत आए थे। तो याद रखना है राष्ट्रीय समुद्र विरासत परिसर यह कहाँ पे विकसित किया जा रहा है? तो ये गुजरात के लोथल में किया जा रहा है। और माइसन, माइसन क्या है? एक यूनेस्को विश्व धरोहर है जो वियतनाम में है, तो इसे भारत के द्वारा विकसित किया जाएगा। और लोथल में जो राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर है तो उसमें विकस-, उसके विकास में प-, सहमत, उसके विकास में सहयोग वियतनाम करेगा।
नेक्स्ट, ओलंपिक में भारत के सबसे युवा मुक्केबाज रेफरी जज कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं काविल साई शशांक। काविलन, काविलन साई असांक, काविलन साई असांक जो है वो भारत के सबसे युवा मुक्केबाज रेफरी बन गए हैं ओलंपिक में। स्वप्निल कुसाले, इनके द्वारा हाल ही में ब्रॉन्ज मेडल जीता गया है। सरबजीत सिंह और मनु भाकर के द्वारा भी 10 मीटर पिस्टल स्पर्धा में ब्रॉन्ज मेडल जीता गया है। तो इन सब के बारे में भी याद रखना है। नेक्स्ट, भारत में किस कंपनी ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से स्टेट कंस्ट्रक्शन कंपनी अर्थात एआरसी के रूप में मान्यता प्राप्त की है? तो यह मान्यता प्राप्त की गई है श्री राम कैपिटल्स के द्वारा। तो एआरसी याद रखना है। रैपिडो के बारे में ऊपर बताया गया था। रैपिडो जो है ये क्या बन गई है, एक यूनिकॉर्न बन गई है, भारत की 108वीं यूनिकॉर्न कंपनी बन गई है रैपिडो। इंद्रिया क्या है? इंद्रिया आदित्य बिरला ग्रुप के द्वारा शुरू किया गया एक ज्वेलरी का खुदरा भंडार है। नेक्स्ट, किस राज्य में केंद्र सरकार के ऊपर खनिज अधिकार और खनिज वाली ज़मीन पर टैक्स लगाने वाला अधिकार से संबंधित बिल पास किया गया, जिसके, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने भी मंजूरी दे दी है? ये झारखंड सरकार के द्वारा किया गया है। जैसे कि कोई भी खनिज संबंधी ज़मीन जो होती है तो अब राज्य सरकार केंद्र सरकार से उसके लिए टैक्स वसूल करेगी और इस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट, सरकार ने सिविल एविएशन क्षेत्र में रख रखाव, मरम्मत और ओवरऑल अर्थात एमआरओ, एमआरओ के लिए परिवर्तन, क्या परिवर्तन किए हैं? तो पहले एमआरओ टर्म को समझ लेते हैं। एमआरओ मतलब क्या होगा? Maintenance, M for maintenance, R for repair, O for over, overhaul. जैसे कोई भी मशीन होता है तो उसका रख रखाव, मरम्मत और ओवरऑल होता है, तो उसके लिए एमआरओ वर्ड का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे एमआरओ वर्ड का बार बार यूज किया जाएगा, तो ध्यान समझना है। तो इसका उपरोक्त सभी हो जाएगा। अभी क्या क्या परिवर्तन किया गया है? तो एमआरओ यानी कि मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरहॉल पर जीएसटी की दर, जो उसमें पार्ट्स यूज होते हैं तो उस पर जो जीएसटी 18% पहले लगता था तो उसे कम करके अब 5% कर दी गई है। इसके साथ जब ये पार्ट्स विदेश से आएंगे तो उस पर सीमा शुल्क में भी छूट प्रदान की गई है।
इसके बाद एक और बेनिफिट दिया गया है कि जो आयातित माल होता है, जो मा-, माल आयात होता है, तो आयातित माल के निर्यात की अवधि छः महीने से बढ़ाकर एक साल कर दी गई है। यानी कि जो पार्ट्स विदेश से आएंगे अब उससे नए सामान बनाकर जब एक्सपोर्ट किया जाएगा तो उसमें पहले था कि छः महीने के अंदर उसको एक्सपोर्ट करना है, लेकिन अब उसे बढ़ाकर एक साल कर दी गई है। इसके साथ ऑटोमेटिक रूट से एम आर ओ, ठीक है, एम आर ओ क्षेत्र में एफ डी आई जो है वो सौ प्रतिशत कर दी गई है। तो ये सब परिवर्तन किए गए हैं एम आर ओ के क्षेत्र में। नेक्स्ट, कौन बी एस एफ के डायरेक्टर जनरल का अतिरिक्त प्रभार संभाला है? तो हाल ही में बी एस एफ के डायरेक्टर जनरल के अतिरिक्त प्रभार के रूप में दलजीत सिंह चौधरी ने संभाला है। वर्तमान में दलजीत सिंह चौधरी जो है वो एस एस बी अर्थात सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल है। नितिन अग्रवाल, ये इससे पहले यानी कि दलजीत सिंह चौधरी से पहले नितिन अग्रवाल जो है वो बी एस एफ के डायरेक्टर जनरल थे, लेकिन अभी ये केरल के डायरेक्टर जनरल डी जी बन गए हैं। नीना सिंह, नीना सिंह जो है वो वर्तमान में सी I S F के डायरेक्टर जनरल है और अनीश दयाल सिंह ये वर्तमान में सी आर पी एफ के डायरेक्टर जनरल हैं। नेक्स्ट, किस राज्य के मोरीगांव में टाटा सन्स ने सेमीकंडक्टर यूनिट लगाने के लिए राज्य सरकार के साथ समझौता किया है? तो मोरीगांव एक जगह है असम में का, और वहीं पर सेमीकंडक्टर यूनिट टाटा सन्स के द्वारा लगाया जाएगा। नेक्स्ट, पांचवी ASEAN India trade in goods agreement अर्थात A I T I G A का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया है? तो ये आयोजन किया गया है जकार्ता में। नेक्स्ट, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी और ओडिसी की नृत्यांगना यामिनी कृष्णमूर्ति का हाल ही में निधन हो गया। इन्हें 2016 में किस सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो इन्हें 2016 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। इससे पहले इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका था। पद्मश्री से इन्हें उन्नीस सौ अड़सठ में, पद्म भूषण से 2001 में और पद्म विभूषण से 2016 में सम्मानित किया गया था। तो नाम याद रखना है यामिनी कृष्णमूर्ति का। नेक्स्ट, 26 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। इसके एक पचहत्तरवें वर्षगांठ के अवसर पर उच्चतम न्यायालय द्वारा आयोजित विशेष लोक अदालत का मुख्य उद्देश्य उपयुक्त लंबित मामलों का सौहार्दपूर्ण समाधान था। का आयोजन उन्नीस, उनतीस से उनतीस जुलाई से तीन अगस्त के बीच कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। तो क्वेश्चन में क्या-क्या जानकारी मिलती है? तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो 26 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। इसका वर्तमान में पचहत्तरवां वर्षगांठ मनाया जा रहा है।
तो उच्चतम न्यायालय के द्वारा इस अवसर पर विशेष लोक अदालत का स्थापना किया गया था, आयोजन किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो जो बहुत पुराने या फिर लंबित मुकदमे हैं, जो जिसे आसानी से जिसे जिसका समाधान निकाला जा सके, तो उसका समाधान निकालने के लिए 29 जुलाई से 3 अगस्त के बीच विशेष लोक अदालत का आयोजन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किया गया था अपने स्थापना के पचहत्तरवें वर्षगांठ के अवसर पर। नेक्स्ट, गुजरात के जामनगर में स्थापित विश्व स्वास्थ्य संगठन ग्लोबल ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर की गतिविधियों और वित्तीय शर्त, शर्तों की रूपरेखा तैयार करने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा में भारत के आयुष मंत्रालय और विश्व स्वास्थ्य संगठन के बीच एक समझौता हुआ। इस पर किसने हस्ताक्षर किया है? इसका उपरोक्त तो दोनों हो जाएगा। तो याद रखना है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ग्लोबल यानी कि W H O global traditional medicine centre, इसकी स्थापना गुजरात के जामनगर में की जा रही है। तो उसके गतिविधियों और वित्तीय शर्तों की रूपरेखा तैयार करने के लिए एक सहमति बनाई गई है। तो सहमति किसके बीच बनाई गई है? तो भारत के आयुष मंत्रालय और विश्व स्वास्थ्य संगठन के बीच समझौता हुआ है। और ये समझौता कहाँ हुआ है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो मुख्यालय है जेनेवा में, वहीं पे इसका समझौता है। तो याद रखना है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? तो जेनेवा में है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो इस पर अरिंदम बागची और बुश आयलवर्ड के द्वारा हस्ताक्षर किया गया है। तो अरिंदम बागची कौन है? तो अरिंदम बागची जो है वो वर्तमान में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि है यूनाइटेड नेशन में, यानी कि भारत के यूनाइटेड नेशन में अस्थायी प्रतिनिधि अरिंदम बागची है। और बुश आयलवर्ड ये क्या कौन है? तो World Health Organization universal health coverage और लाइफ कोर्स के सहायक महानिदेशक है। तो इनके बारे में भी याद रखना है। और टेड्रोस एडनॉम गैब्रियस, इनके बारे में पता ही है, ये वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ के प्रमुख हैं। नेक्स्ट, पंजीकरण अधिनियम अर्थात रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 के धारा 77 ए, जो जिला रजिस्ट्रार को अचल संपत्ति से संबंधित दस्तावेजों को रद्द करने की शक्ति प्रदान करती है, को हाल में किस उच्च न्यायालय ने असंवैधानिक घोषित कर दिया है? तो असंवैधानिक घोषित कर दिया गया मद्रास उच्च न्यायालय के द्वारा। तो याद रखना है, पंजीकरण अधिनियम अर्थात रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908, जिसका धारा 77 ए, कोई भी जिला रजिस्ट्रार जो होता है उनके द्वारा अचल संपत्ति के संबंधित दस्तावेज अगर उन्हें ऐसा लगता है कि फर्जी है या इसमें कुछ प्रॉब्लम है तो उस संपत्ति के रजिस्ट्रेशन को रद्द करने का अधिकार दिया जाता था, तो उसी को मद्रास उच्च न्यायालय के द्वारा रद्द करने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट, पेरिस ओलंपिक में टेनिस का एकल खिताब किसने जीता? तो इसका उपरोक्त दोनों हो जाएगा। पुरुष वर्ग में नोवाक जोकोविच, नोवाक जोकोविच के द्वारा ओलंपिक में पहली बार ये गोल्ड मेडल जीता गया है। महिला वर्ग में जेन क्विनवेन के द्वारा जीता गया है। महिला वर्ग में जो जेन क्विनवेन ने हराया था ये डोनो वेकी को हराया था और नोवाक जोकोविच ने कार्लोस अल्कराज को हराया था। नेक्स्ट, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के साथ समझौता कर किस राज्य में डिजास्टर मैनेजमेंट इंश्योरेंस लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया? तो यह बन गया है नागालैंड। नागालैंड देश का पहला ऐसा राज्य बन गया जिसने डिजास्टर मैनेजमेंट इंश्योरेंस को लागू कर दिया है और इसने एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के साथ समझौता किया है। उत्तराखंड में इसी डिजास्टर से संबंधित बहुत सारे ऑब्जर्वेटरी लगाए गए हैं, तो इसे भी याद रखना है। और आंध्र प्रदेश के बारे में एक क्वेश्चन याद रखना है, हाल ही में जीवन दान पुरस्कार दिया गया है। तो जीवन दान पुरस्कार जो दिया गया है वो आंध्र प्रदेश को दिया गया है। क्यों? क्योंकि आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा लोगों ने अपने ऑर्गन्स को डोनेट किए हैं। नेक्स्ट, हाल में राष्ट्रपति किस देश की राजकीय यात्रा पर थी जहां उन्हें उस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका एक और तीन हो जाएगा, इनके फिजी और लिस्टे तिमोर, इन दो देशों के द्वारा राष्ट्रपति को देश का सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। वैसे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो है वो फिजी, न्यूजीलैंड और लिस्टे तिमोर, इन तीन देशों की यात्रा पर हाल ही में थी। नेक्स्ट, महिला को साइबर अपराधों से संबंध, फिर से क्वेश्चन पढ़ता हूँ, महिला को साइबर अपराधों से सुरक्षा तथा जागरूकता के लिए एन सी डब्ल्यू यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की अध्यक्ष रेखा शर्मा ने किसके सहयोग द्वारा विकसित डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किया है? तो इस डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो रेखा शर्मा जो कि N W C N C W यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की अध्यक्ष हैं, तो उनके द्वारा किया गया है। और यह जो डिजिटल शक्ति केंद्र है इसका, इसे जो है विकसित किया गया उपरोक्त दोनों यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन और साइबर पीस फाउंडेशन, इन दोनों के द्वारा इसे विकसित किया गया है। तो याद रखना है डिजिटल शक्ति केंद्र के बारे में। नेक्स्ट, पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन बने हैं? तो ये बन गए पी आर श्रीजेश और मनु भाकर, ये दोनों जो है वो पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक है। और पेरिस ओलंपिक जो हुआ था तो उसके प्रारंभ में जो ध्वजवाहक होते हैं तो उसमें थे पीवी सिंधु और शरत कमल, ये दोनों जो थे वो ध्वजवाहक थे। इसके साथ याद रखना है इस बार यानी कि पेरिस ओलंपिक 2024 में जो मेडल भारत के द्वारा जीता गया है तो किनके द्वारा जीता गया है, तो मनु भाकर। मनु भाकर के द्वारा दो मेडल जीते गए, दो ब्रॉन्ज मेडल, एक मनु भाकर के द्वारा सिंगल में, और मनु भाकर और सरबजीत सिंह के द्वारा 10 मीटर एयर राइफल में क्या किया गया है, ब्रॉन्ज मेडल जीता गया है। तो मनु भाकर के द्वारा दो मेडल जीता गया है। नीरज चोपड़ा के द्वारा सिल्वर मेडल जीता गया है। भाला फेंक में स्वप्निल कुसाले, इनके द्वारा भी शूटिंग में ही ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था। और अमन सहरावत के द्वारा जो है वो मेडल जीता गया था कुश्ती में, यानी कि कुल फाइव ब्रॉन्ज और वन सिल्वर भारत के द्वारा जीता गया है। विनेश फोगाट जो है वो गोल्ड के दावेदार थी, सिल्वर करीब करीब जीत चुकी थी, लेकिन उन्हें कोई भी मेडल नहीं जीता गया, उनके द्वारा नहीं जीता गया, क्योंकि वो पचास किलो वर्ग, पचास किलो वर्ग में जो कुश्ती की प्रतियोगिता थी तो उनमें फाइनल राउंड में उनका जो वजन है वो सौ ग्राम ज़्यादा हो गया था। नेक्स्ट, किस देश की डिकेन विश्वविद्यालय ने गुजरात के गिफ्ट सिटी में अपना कैंपस खोलने की घोषणा की है? तो डिकेन विश्वविद्यालय यह जो है वो ऑस्ट्रेलिया की है और इसी ने गुजरात स्थित गिफ्ट सिटी में अपना कैंपस खोलने की घोषणा की थी। पोलैंड के बारे में क्वेश्चन याद रखना है, ठीक है। पोलैंड, भारत ने हाल ही में पिग यानी कि अंजीर, अंजीर का जूस भेजने की घोषणा की है। तो भारत की जो agriculture, agriculture and processed food product export development authority यानी कि एपीडा, एपीडा के बारे में याद रखना है। एपीडा का क्या होता है, agricultural processed food product export development authority, ये होता है एपीडा। तो इसी के द्वारा ये एक्सपोर्ट किया जाता है। तो मेन ये है एपीडा के बारे में याद रखना है। तो एपीडा ने पोलैंड को भारत में, भारत के अंजीर के जूस का एक्सपोर्ट किया है पहली बार।
नेक्स्ट, 40 विधानसभा सीटों वाली किस राज्य में एसटी अर्थात शेड्यूल्ड ट्राइब को आरक्षण प्रदान करने के लिए scheduled tribe in assembly constituencies of the state bill 2024 को लोकसभा में प्रस्तुत किया गया है? तो ये गोवा में, अभी वर्तमान में गोवा में 40 विधानसभा सीट है, उसमें एक सीट जो है वो एससी के लिए रिजर्व थी। चूँकि वहाँ पे एसटी का भी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसके लिए क्या किया गया है कि एक सीट एसटी के लिए रिजर्व करने की बात की गई है और उसी के लिए एक बिल पास किया गया है लोकसभा में। तो उसका नाम क्या रखा गया है? Scheduled tribe in assembly constituencies of the state bill 2024, उसमें परिवर्तन किया जाएगा। नेक्स्ट, ग्लोबल फॉर्च्यून 500 सूची में किसे विश्व की सबसे बड़ी कंपनी घोषित की गई है? तो इसमें विश्व की सबसे बड़ी कंपनी बन गई है वालमार्ट। ये लगातार करीब दसवें या ग्यारहवें वर्ष ग्लोबल फॉर्च्यून 500 में विश्व की सबसे बड़ी कंपनी घोषित की गई है। अमेजन इसमें दूसरे स्थान पर रही है। स्टेट ग्रिड, स्टेट ग्रिड जो है वो तीसरे स्थान पर रही है और सऊदी अरामको, सऊदी अरामको जो है वो चौथे नंबर पर रही है। और इसमें भारत की रिलायंस कंपनी जो है वो भारत की तरफ से शीर्ष रही, यानी कि सबसे ऊपर रही है। इसके साथ ये सेट समाप्त होता है। उम्मीद है ये सेट आपके लिए उपयोगी। कोशिश करके दो तीन बार करके सेट को सुने ताकि अधिक से अधिक जानकारी आपको मिल सके। Thank you.